नमस्कार दोस्तों, एक कोर्स है जिसमें कि हम आपको पूरा डिटेल से बताऊंगा वन बाय वन करके 2D animation के लिए, जहाँ पे कि आप सीख सकते हो कि हम कार्टून कैसे बनाते हैं और कोई भी स्टोरी को क्रिएट करने के लिए क्या-क्या हमें रिक्वायरमेंट होता है। तो ये फर्स्ट वीडियो है और इसमें हम आपको Interface के बारे में बताएंगे। जो है Animate CC जो 24 वर्जन है, इसमें आप बिल्कुल ही आसानी वे में आप वर्क कर सकते हैं और बहुत सारा इसमें कंजेस्टेड नहीं है। और किसी सॉफ्टवेयर में आप देखेंगे तो आपको बहुत सारा डिफ़िकल्ट लगता है, लेकिन इसमें अगर देखते हैं तो बिल्कुल ही आसान तरीके से हर चीज़ को अरेंज किया गया है और अपने अकॉर्डिंग भी आप इस Interface को चेंज कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में आपको पूरा जो है कैसे हम इसको वर्क करते हैं और कैसे हम इंटर, इसके Interface को चेंज कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग, या आप एनिमेशन करते हैं तो उसके लिए अलग प्लेटफॉर्म होता है, अगर ड्राइंग करते हैं तो उसके लिए अलग होता है, इसका जो Interface है चेंज हो जाता है। तो चलिए देखते हैं। तो फर्स्ट जो है हमारा है, आप देखिए लेफ़्ट साइड में इसका टूल्स दिया हुआ है, जिसकी मदद से आप किसी भी टाइप का यहाँ पे ड्राइंग क्रिएट कर सकते हैं, चाहे वो कैरेक्टर हो या बैकग्राउंड हो, कोई भी चीज़ हो, आप इसकी टूल्स की मदद से आप उसको क्रिएट कर सकते हैं। तो मैं इस टूल्स के बारे में आगे की वीडियो में आपको वन बाय वन करके दिखाऊंगा कि किस टूल का क्या यूज होता है। सिर्फ आज की इस वीडियो में आपको देखना है कि कौन सा चीज़ कहाँ पे रखा हुआ है। तो लेफ़्ट साइड में देखते हैं तो यहाँ पे टूल्स दिया हुआ है। उसके बाद अगर ऊपर हम देखते हैं, ऊपर सभी में आप जितने भी सॉफ्टवेयर देखे होंगे सभी सॉफ्टवेयर में ऊपर जो है मेनू बार होता है, और मेनू बार में यहाँ पे बहुत सारा चीज़ नहीं है, जो बिल्कुल ही सिंपल सा दिया हुआ है। यहाँ पे जो है मेनू बार बिल्कुल बहुत ज़्यादा चीज़ नहीं है, सिर्फ मॉडिफाई है जिसमें कि हम वन टू वन करके देख सकते हैं, कमांड है, कंट्रोल है। तो मेन मेन चीज़ हम देखेंगे कि जिसको ज़्यादा रिक्वायरमेंट होता है उसको हम देखेंगे। और जो है विंडो का भी बहुत अच्छा इसमें जो है दिया हुआ है, तो देखेंगे हम इसको। उसके बाद क्या होता है कि दोस्तों कि यहाँ पे कुछ प्रॉपर्टी इसका आता है, जो भी चीज़ सेलेक्ट करते हैं उसका प्रॉपर्टी जो है यहाँ पे खुल जाता है। उसके बाद राइट साइड में हम देखते हैं तो राइट साइड में हमारे पास जो है ये एक प्रॉपर्टी खुल के आता है, जो जब आप सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल करते हैं तो इस टाइप से ही खुल के आता है सॉफ्टवेयर। और यहाँ पे देखिए इसका प्रॉपर्टी कुछ दिया हुआ है और इसमें भी तीन टाइप के हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं इस टाइप से, लेकिन हमें प्रॉपर्टी पे ही काम करना होता है। तो प्रॉपर्टी यहाँ पे दिया हुआ, और ये प्रॉपर्टी जो है दोस्तों, यहाँ पे कुछ भी चीज़ अगर ड्रॉ करते हैं तो उसका प्रॉपर्टी यहाँ पे शो होता है। हम देखेंगे धीरे धीरे करके आगे की वीडियो में, सिर्फ आज हम Interface के बारे में देख रहे हैं। तो यहाँ पे अगर क्लिक करते हैं तो आप देख सकते हैं कि इसके नीचे जो है कलर खुल के आता है, और उसके बाद यहाँ पे अगर नीचे की ओर देखते हैं तो अलाइनमेंट है, इंफॉर्मेशन है, motion है, तो इस टाइप का जो है लाइब्रेरी भी है, ब्रश लाइब्रेरी, तो हर चीज़ यहाँ पे दिया हुआ है। और इस पे जो है आपको क्लिक करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ता है। अगर आप मान लो इसको हम ऑफ ही रखते हैं तो यहाँ पे देखिए शो होता है कलर के लिए, इस पे क्लिक करते हैं तो कलर खुल के आ जाएगा। इस पे देखते हैं तो आपको अलाइनमेंट इंफॉर्मेशन आ जाता है, इस पे देखते हैं तो अलाइनमेंट का ऑप्शन। तो इसके अंदर जाने की भी ज़रूरत नहीं पड़ता, आप यहीं से शो हो रहा होता है उस पर भी क्लिक करके आप जा सकते हैं जिसमें भी जाना हो, ठीक है। उसके बाद हम क्या करते हैं कि नीचे की ओर जाते हैं। यहाँ पे देखिए एक टाइमलाइन दिया हुआ है जिसको कि हम यूज करना होता है कि फ्रेम बाय फ्रेम एनिमेशन के लिए, और इसको भी हम देखेंगे डिटेल में आगे की वीडियो में। तो बेसिकली यहाँ पे ये चार पार्ट दिया होता है। लेफ्ट में टूल बार होता है, यहाँ पे देख सकते हैं टूल बार दिया हुआ है, और ऊपर जो है मेनू बार है, और यहाँ पे उस एलिमेंट का जो है प्रॉपर्टी है, जो यहाँ पे हम कोई भी चीज़ ड्रॉ करेंगे उसका प्रॉपर्टी यहाँ पे दिया हुआ है, और नीचे जो है यहाँ पे टाइमलाइन दिया हुआ है। अब क्या होता है दोस्तों कि यहाँ पे जो है अपने तरीके से आप इसको मॉडिफाई कर सकते हैं, इसके Interface को मॉडिफाई कर सकते हैं। तो अगर आप Photoshop जानते हैं, Illustrator जानते हैं, तो वहाँ पे भी जो इसका Interface है वहाँ पे भी मॉडिफाई करने का ऑप्शन दिया हुआ था, लेकिन यहाँ पे अच्छे से समझते हैं कि मॉडिफाई क्यों ज़रूरत है। अगर मान लीजिए हम मॉडिफाई करते हैं, यहाँ पे अगर विंडो में जाते हैं तो यहाँ पे वर्क, वर्क स्पेस दिया हुआ है, यहाँ पे ऑप्शन दिया हुआ है small screen, essential, developer, designer, dubbing, classic, basic, animation. आप देख सकते हैं इसको पूरा को हम समझते हैं कैसे यूज करते हैं। अगर आप स्मॉल स्क्रीन पे क्लिक करते हैं, आप देख सकते हैं आपका जो स्क्रीन है वो बड़ा हो गया और सारा जो एलिमेंट था, जैसे प्रॉपर्टी था, यहाँ पे टूल, यहाँ पे जो टाइमलाइन है, वो सारा का सारा छोटा हो गया और आपका स्क्रीन जो है ये बड़ा हो गया। इसी टाइप से आप यहाँ पे जाते हैं विंडो में, विंडो में जाने के बाद वर्क स्पेस पे जाते हैं, एसेंशियल पे जाते हैं। एसेंशियल पे क्या होता है दोस्तों कि एसेंशियल सबसे अच्छा इसका Interface है जिसमें कि आपको हर टाइप से आपके इसमें Interface मिल जाता है, जहाँ से कि आप टूल्स को भी यूज कर सकते हैं, यहाँ पे टाइमलाइन को भी यूज कर सकते हैं, प्रॉपर्टी को यूज कर सकते हैं, अलाइनमेंट, सारा चीज़ को आप यहाँ पे यूज कर सकते हैं। उसके बाद अगर जाते हैं आगे बढ़ते हैं, आगे के जो है यहाँ पे है डिजाइन डेवलपर। तो दोस्तों डेवलपर क्या होता है कि यहाँ पे पहले क्या होता था कि होता था जो वेबसाइट बनाते थे वो यहीं पे बनता था। इसका नाम पहले फ्लैश था और फ्लैश से जब एडम ने ख़रीदा था इसको तो Adobe Animate कर दिया था फ्लैश का नाम चेंज करके। तो फ्लैश में ही पूरा वेबसाइट क्रिएट किया जाता था। यहाँ पे कोडिंग का भी काम होता है और अभी भी होता है एच टी एम एल पे काम। तो अगर डेवलपर पे क्लिक करते हैं तो आप देखिए इसका जो है कुछ इस टाइप से इसका लुक खुल के आ जाता है। तो इसमें हम आपको डेवलपर मोड में नहीं आपको बताएंगे, क्योंकि आप देखिए यूजर Interface यहाँ पे दिया हुआ है, आप देख सकते हैं बटन वगैरह जो यूज होता है जब वेबसाइट बना देंगे तो वहाँ पे इस सब का यूज होता है, टैब वगैरह का तो यहाँ पे दिया हुआ है हर किसी के बारे में, आप देख सकते हैं प्ले करके। तो डेवलपर की ज़रूरत हमको नहीं है, क्योंकि हम जो है एनिमेशन सीख रहे हैं जिसमें कि आपको कहानी या कार्टून बनाना है, तो डेवलपर मोड की ज़रूरत नहीं पड़ता हमारे लिए। तो आगे के जो है हम देखते हैं डिजाइनर। अब डिजाइनर की ज़रूरत पड़ता है। डिजाइनर की ज़रूरत इसलिए पड़ता है कि हमें कोई भी चीज़ को ड्रॉ करना होता है। तो आप देख सकते हैं इसका जो Interface है वो सारा का सारा चेंज हो गया है। इसका प्रॉपर्टी इस तरफ आ गया है, इसका टूल बार छोटे से इस कोने में आ गया। अलाइनमेंट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होता है जब आप कोई भी डिज़ाइन बनाते हैं, तो इसलिए अलाइनमेंट को आपको प्रॉपर वे में यहाँ पे शो कर दिया। तो इस टाइप से जो है ये मोड सारा Interface चेंज हो गया। इसी टाइप से अगर देखते हैं आगे बढ़ के, यहाँ पे डब करके है, इसमें देखिए आपका Interface कुछ इस टाइप से है जिसमें कि डब कंट्रोल आ गया, यहाँ पे विजिबल आ गया। तो इस टाइप से जो चीज़ की रिक्वायरमेंट जहाँ पे है वो चीज़ आपके सामने आ जाएगा। इसी टाइप से आगे जो है, आगे है हमारा पर क्लासिक। तो दोस्तों क्लासिक में क्या होता है आपका देखिए इधर का जो प्रॉपर्टी बार होता है वो पूरी तरीके से गायब हो गया और सिर्फ आपको एनिमेशन के लिए यहाँ पे आ गया टाइमलाइन और यहाँ पे टूल्स आ गया। ये था क्लासिक का। उसके बाद आगे देखते हैं, आगे है बेसिक। तो दोस्तों बेसिक के लिए आपको जो कभी करते हैं तो बेसिक में बहुत सारा चीज़ यहाँ पे आपको शो नहीं होता। यहाँ पे देखिए कुछ जो इसके डिफ़ॉल्ट बने हुए हैं, मान लीजिए इस पे हम क्लिक करके यहाँ पे ले आते हैं, देखिए इसमें एनिमेशन लगा हुआ है, आप देख सकते हैं। तो ये बेसिक दिया हुआ है, इसको आप भी इस टाइप का एनिमेशन इसमें बना सकते हैं, आप देख सकते हैं। और इसी टाइप से अगर मान लो हम इसको लाते हैं यहाँ पे, देखिए ये भी आ गया, आप देखिए यहाँ पे।
तो इस टाइप का एनिमेशन इसमें कुछ दिया हुआ है जो कि लाइब्रेरी में आप अगर इसको यूज करना चाहते हैं तो अपने तरीके से भी कर सकते हैं। अगर मान लीजिए यहाँ पे जो है देखिए इस टाइप से पंछी है, पक्षी को भी देखिए बच्चे को जो है वो चोंच में लेके जा रहा है, देखिए। तो इस टाइप से यहाँ पे भी कुछ एनिमेशन दिए हुए हैं जिसकी मदद से अगर आप चाहो तो इसको आप कर सकते हो। देखिए यहाँ पे आया, यहाँ पे इस टाइप से एनिमेशन आ गया इसमें। तो यहाँ पे जो है बेसिक ये इस टाइप से काम करता है। तो यहाँ पे सभी का इंटरफेस आप यहाँ पे एनिमेटर के लिए है, अगर आप एनिमेशन करना चाहते हैं तो उसके लिए जो है आपको कुछ इस टाइप से इसका जो है Interface आता है, जिसमें कि आपको टाइमलाइन बहुत इंपॉर्टेंट रहता है और स्क्रीन भी चाहिए होता है और यहाँ पे अलाइनमेंट भी चाहिए होता है। अब ये हमारे पास जो इसके डिफ़ॉल्ट दिए हुए हैं वो है Interface, लेकिन अगर आपको अपने तरीके का Interface चाहिए तो उसको हम कैसे सेट करते हैं। मान लीजिए हम यहाँ से क्या करते हैं, जाते हैं यहाँ पे एसेंशियल पे हम क्रिएट कर सकते हैं। वैसे दोस्तों मैं जब भी काम करता हूँ तो मैं एसेंशियल पे ही काम करता हूँ, क्योंकि एसेंशियल सबसे बेस्ट जो इसका Interface है वो है। तो अगर आपको लगता है कि हम अपने तरीके से इसका Interface चेंज करना है तो वो आप कर सकते हैं, और किस टाइप से करते हैं मैं आपको बताता हूँ। मान लीजिए हमारे पास इस टाइप से जो है Interface है। अब हम चाहते हैं क्या कि इसका जो यहाँ पे टाइमलाइन है, ये टाइमलाइन हमको ऊपर चाहिए, यहाँ पे उठा के इसके ऊपर रख सकते हैं। अब देखिए यहाँ पे जब लाते हैं ना, ये ब्लू कलर का बन जाता है। देखिए ब्लू कलर बन गया, मतलब यहाँ पे ये सेट हो जाएगा। आप देख सकते हैं इसका टाइमलाइन जो है ऊपर की ओर सेट हो गया। अब हम क्या चाहते हैं, ये जो प्रॉपर्टी बार है, ये प्रॉपर्टी बार हमारा जो है लेफ्ट में आए और टूल बार जो है हमारा राइट में जाए। तो हम क्या करते हैं, इसको यहाँ से उठाते हैं। उठाने के बाद हम क्या करेंगे, देखिए जिस लेफ्ट में लाते हैं तो ये ब्लू कलर का देखिए पट्टी दिखा देता है, और जब ये इसको छोड़िएगा तो यहाँ पे ये सेट हो जाएगा। आप देखिए इसका जो प्रॉपर्टी बार है ये लेफ्ट में सेट हो गया। अब हम इसका टूल बार चाहते हैं कि हमें राइट में चाहिए, तो टूल बार को हम यहाँ से उठाते हैं, यहाँ से टूल बार को उठाए और इसको राइट में रख दिए। ये हमारा टूल बार यहाँ सेट हो गया और ये जो है यहाँ पे सेट हो गया। आप देख सकते हैं हमारा कुछ Interface है कुछ इस टाइप से आ गया। और दोस्तों अगर इसको स्क्रीन को जूम इन जूम आउट करना चाहते हैं तो कंट्रोल और माउस का जो व्हील होता है उसको आप ऊपर नीचे करके छोटा बड़ा कर सकते हैं। और अगर कीबोर्ड में अगर सबसे बड़ा वाला जो स्पेस बार होता है उसको क्लिक करते हैं तो आप इसको लेफ़्ट राइट कर सकते हैं। आप देखिए इसका जो कर्सर है वो हैंड में कन्वर्ट हो गया और फिर आप इसको लेफ़्ट राइट ऊपर नीचे जिधर भी करना चाहते हैं कर सकते हैं। तो ये था दोस्तों आज की इस वीडियो में Interface के बारे में। तो आशा करता हूँ दोस्तों आपको ये वीडियो बिल्कुल प्रॉपर वे में समझ आई होगी। अगर आपको कोई भी तरीके का डाउट होता है तो प्लीज़ आप कमेंट करके जो है बता सकते हैं और मैं उसको दोबारा से आपको बताऊंगा कि कैसे उसको यूज करते हैं। और अगर ज़रूरत पड़ता है, अगर हम लोग के पास ज़्यादा आप लोग अगर सब्सक्रिप्शन लेते हैं, मान लीजिए 10-15 सब्सक्रिप्शन अगर आता है, तो मैं कोशिश करूंगा कि जहां पे आपको डाउट हो मैं एक जूम कॉल पे भी आके आपको समझा सकता हूं। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए thank you.